वुझे में चनल में आप सभी कस्वागते हैं, आज का सिंप्लिपाइ का एग्जम्पल है, एग्जम्पल है, 3 to the power of x plus 33 to the power of x plus 333 to the power of x, how divided by 5 to the power of x plus 55 to the power of x plus 55 to the power of x is equals to 25 divided by 9, एग इवन है, यहाँ पर हमें x का वैल्यू क्या होता है, यह फांडट करना है, ठीक है, तो सॉलूशन, सॉलूशन में जो गिवन इक्वेशन है, यहाँ पर क्या करिए, पहले 3 to the power of x, आज जो लिख लेंगे, प्लस, ए 33 to the power of x को हम 3 into 11 कर सकते है, 3 into 11 minus 33 होते है, whole to the power of x बनते है, प्लस, 333 को, इसको भी हम 300, 3 into 11 कर सकते है, 333 बनते है, whole to the power of x, एग जो लिख लेंगे, तो डिवाइड बाये 5 to the power of x को कुछ नहीं कर सकते हैं, वैसे रखो, प्लस, 55 to the power of x है, एगर 55 को हम 5 into 11 कर सकते हैं, to the power of x as बन, प्लस, 555 को, 5 into 111, whole to the power of x कर सकते हैं, ओके, तो इस सिक्वेंच, 25 divided by 9 as बन, तो अभी यहाँ पर देको 3 into 11, whole to the power of x, 3 into 111, whole to the power of x है, यहाँ पर 5 into 11, whole to the power of x है, तो हिर क्या बनन्ते हैं, 3 to the power of x, प्लस, 3 to the power of x, प्लस, 3 to the power of x, in to 111 to the power of x, यहाँ पर बनिगा, whole divided by, divided by में क्या आते है, 5 to the power of x same, और यहाँ पर 5 to the power of x, into 11 to the power of x, plus of यहाँ पर 5 to the power of x, into 111 to the power of x, equals 25 divided by 9, एक आचाचा, ओके, तो अभी दीखिये, यहाँ पर plus आए ने, यहाँ पर plus आए ने, यहाँ पर 3 to the power of x है, यहाँ इसमे भी 3 to the power of x है, इसमे भी 2 to the power of x है, तो इसको 3 to the power of x into 1 समझ लो, तो यहाँ पर 3 to the power of x कमन है जाएगा, तो 3 to the power of x अगर यहाँ पर कमन लिया, तो यहाँ पर बच्चले रिमेनिक रहा रहे 1, plus यहाँ पर 11 to the power of x common रहे, रिमेनिग्रा रहे, और यहां पर 111 to the power of x रिमेनिग्रा रहे, तो whole divided by, यहां पर 5 to the power of x, यहां पर भी same, यहां पर plus है, यहां पर plus है, 5 to the power of x, इदर भी और यहां पर भी यहां पर भी है, तो यहां पर 5 to the power of x common लिंगे, तो यहां पर भी 1 से multiplication करदो तो यहां पर remaining 1 रहेगा तो यहां पर 5 to the power of x बाहर आया तो 11 to the power of x यहां पर रहेगा remaining यहां पर 111 to the power of x remaining यहां पर रहेगा निव दिनामेटर में भी 1 plus 11 to the power of x plus 111 to the power of x है यहीं सेम है तो इसका मतलब के दोनों कट करेंगे तो remaining 3 to the power of x divided by 5 to the power of x ही रहेगा तो 3 to the power of x divided by 5 to the power of x is equals to 25 to the power of x divided by 9 means हम इसे 5 square divided by 3 square हम लेक सकते हैं फोचे काम हम मिले को करएड़्या, अभी हम क्या करेंगे यहां पर क्या गते हैं इस सेम रहेके हैं कहज़ यह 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 वह दिक रहें बाव दोन कर्षक मांतलब 5 divided by 3 whole square इसे हम कर सकते हैं ओके लेकिन आवरीक आइडेंटिटी हम यहाँ पर यूज करना पड़ेगा हमें तो यह क्या बन रहे है 3 by 5 इसका बेस है power x है यहाँ पर 5 by 3 बेस है तो 3 by 5 5 by 3 दोनों एक को एक inverse है तो हम इसको कुछ भी नहीं करेंगे इसको इनवर्स को हम क्या खरेंगे ये बाई B अगर रहा तो यम रहा तो B by A to the power minus Y ये आडेंटिटी यहाँ पर यूज करेंगे तो ये बनेगा 3 divided by 5 whole to the power of x यहाँ ज़ल रहन दो लेकिन ये बनेगा 3 divided by 5 5 by 3 को 3 by 5 हो गया तो इनवर्स में क्या आजाएगा रेस पाउर में तो पोजिटूटो है यहाँ पर ये नेगेटूटो बनेगा अभी देखो बेस सेन हो गया 3 by 5 3 by 5 और इक्वल साइन हो गया बीच में तो ये दोने इंडेक्स इक्वल करेगा क्योंकि हमें पता है हमें पता है इसलिए यहाँ पर क्या बनेगा x इक्वल स माइनस 2 बनेगा therefore therefore x इक्वल स नेगेटिव 2 ये हमारा final answer x का value क्या आ रहे नेगेटिव 2 ओके यहाँ पर x का value रखोई दे नेगेटिव 3 तो डिखने के लिए बहुत बोधनेवाद अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजे और विजय मैक चनल को सब्सक्राइब कीजेए